इस वीडियो एपिसोड में आप सबोगा स्वागत है मिस्सलेनियस वर्ड प्रॉब्लम्स चैप्टर की प्रॉब्लम्स होते हैं और किसी भी एक्जाम में इनका विशेश महत्त होता है मैं धही सारे लेसंस मैंने पहले दिये हैं वीडियो पहले दिये हैं और अभी फिल जिन फूर उस सिंस पर मैं चर्चा करने जा रहा हूँ शानदार है मझे उमीद है कि आप सभी भी से तुरंट सौल कर पाएंगे और समझ में भी आएगा आएए देखते हैं मैं अमर कुमार सिंग अमर सर अन अकेडमी पर भी हूँ जो एक फ्री लर्निंग एप है मैंने यहाँ पर ठेरों लेसंस और कॉर्सिस बनाये हैं जो बैंक, SSC और रेलवे एक्जाम के लिए बहुत ही लाव दायक हैं इनका लाव उठाने के लिए आप डाउनलोड करें अन अकेडमी लर्निंग ए्ट तो हमारा फिस्ट कॉस्टं परता हूं यह फिस्ट यह पर्स्ट कॉस्टं है यह फिस्ट जो कॉस्टं है गदियर फ तियर्द क decline के लिए थाओव। परता है यह परता हूं गजविजर करदा है 224 meter square what is the circumference of the circular field ये आपको बताना है सम्झाया चाहूंगा ये first question जो हमारा है ये mensuration का है circular field circular field and square field ये है and square field थोड़ा गौर कीजी क्या कहा जा रहा है क्या दिया है क्या निकालना है इसका जो diameter है वो diagonal के बराबर है यानि ये जो diameter है diameter जो है और इसका जो diagonal है विकर्न है इसके बराबर है तो अगर हम इसे r माल ले radius माल लीजे r तो ये two r हुआ कि नहीं डाइगोनल, डाइमेटर, यह व्यास डाइमेटर इसके बराबर है, तो क्या इसे 2R न बुलेंगे? और हम जानते हैं कि इसका जो डाइगोनल होता है, साइड का, रूट 2 इंटू होता है, तो रूट 2 हटा दीजिए, तो यह रूट 2R होता है, क्योंकि जो डाइगोनल होता है, वो रूट 2 इंटू साइड होता है, तो समझ दीजिए कि 2R को, क्या हम ऐसे नहीं लिख सकते, रूट 2 इंटू रूट 2R, फॉर्मूला में रखे निकाले वाए, क्या यह रूट 2 A नहीं हुआ, साइड नहीं हुआ, ऐसे देखें कि नहीं लिखें, बता ही, इसे लिए हम दोगों ने डारेक लिखा, ठीक है, यह समझें, तो इसे डारेक लिखा, अब हमें side पता है, और हमें इसका radius पता है, तो क्या न निकाल लें, difference between the area of circular field and area of square field is given, 224 meter square, दोनों की area में जो difference है, तो area में जो difference है, इसका area क्या होगा, πi r square πi r square और इसका area क्या होगा side square side square और दोरों का जो gap है वो 224 है आप मुझे बताईए r ये 2 r square होगा की नहीं इससे भी 2 बाहर ले लेते हैं 11 by 7 बचेगा मतलब 2 r square अगर आप बाहर लेंगे तो 11 by 7 minus 1 is equal to 224 होगा और आसानी से आप बता सकते हैं कि ये क्या होगा 7 less होगा तो क्या होगा 4 यानि 2 r square into 4 by 7 is equal to 224 होगा ऐसा इसले लिखा कि ये 4 into 2 8 से सीथा कार्ट डालिए 28 times r क्या होगा square है न r क्या होगा square root of 7 into 28 को भी हम 7 into 4 ले सकते हैं so that 7 into 2 बाहर आए यानि कि 14 जो भी है meter ठीक है circumference पुछा है circumference क्या होगा circumference 88 meter अंसर बुलिया होगा ठीक है 88 meter d is the answer d is the answer चले अगले question की हो ये समझ में आगया होगा इसके बाद second question चलते हैं second जो question है ये बहुत सांधार है अबरिश का है there are seven consecutive even numbers if the difference between squares of the average of first four even numbers and the square of the average of last four even numbers is 648 what is the average of the given seven even numbers बहुत सांधार question है आप चला सूची second number question मैं बताता हूँ क्या है one number, two number, three number, four number, five number, six number, seven number ये seven even numbers है तो middle वाले को average कहते है what is x ये सवाल है ये सवाल है x का मान क्या है middle वाले को average कहते है इन four का average कौन होता है ये बीच में होता है two two का gap है ये x minus three है यही बीच में है इन four का average कौन है ये बीच में है ये क्या होता है 2 and 1 3, x plus 3 होता है, अगर समझने में दिक्कत हो तो मैं बताता हूँ, एक एक्जाम्पल लेकर के, कि माल लिजी कि ये 12 है, तो ये 10 हुआ, ये 8 हुआ, ये 6 हुआ, ये 14 हुआ, ये 16 हुआ, ये 18 हुआ, 12 अभरेज है, ये इन 4 का अभरेज, बीच में 9 है कि नहीं, 9, 12 माइनस 3 है कि नहीं, x माइनस 3 है कि नहीं, और उसी तरह से, देखे, समझ में आ रहा है, यानि आप इसको बोल सकते हैं, कि ये 12 माइनस 3 है कि नहीं, और आप इसको बोल सकते हैं, कि ये 12 अभरेज 3 है कि नहीं, 15 है कि नहीं, बोले, समझे कि नहीं, ये समझ है, ये मुझे स यह सर्फ समझाना था इसलिए मैंने लिखा देखिए इसको खटा गेता हूँ यह सर्फ समझाने के लिए था अब आप मुझे बताए क्यों कि value तो कुछ और होगा कोई भी number है पता नहीं क्या है वही तो निकालना है तो क्या कहा गया है question में कि इनके square का जो difference होगा यानि यह x plus 3 और x minus 3 इनका जो square होगा और इसका जो difference होगा वो दिया होगा है 648 हाला कि आप इसको निकालेंगे a square plus 2ab plus b square नहीं मत कीजिए a square minus b square को बोले a plus b a plus b बोलेंगे तो 2x होगा into a minus b बोलेंगे तो 6 होगा is equal to 648 6 से cancel करेंगे इतना होगा 2 से cancel करेंगे 54 होगा तो क्या x का value 54 नहोगा answer 54 का मतलब a is the answer a is the answer बताता हूं कि दरसल क्या है हो क्या रहा है हो क्या रहा है a plus b और a minus b यह होगा कि नहीं यही calculation आपको मन में करना है यह क्या होगा 336 यह ही यहां लिखा गया था तो बुली यह समझ में आया देख लिए ठीक से आगे बढ़ू अगला सवाल boat in stream का है देखते हैं नेक्स्ट थार्ड नमगा परशन थार्ड boat in stream का है यह boat can travel 5.12 km up stream in 64 minutes दारा के विरद 64 minute में 5.12 km कोई boat जाता है तो up stream speed तो समझ में आगया why that is humanly if the speed of water current is one third of the speed of the boat in still water what distance in kilometer the boat can travel down the stream in 145 minutes smart way में बनाना है डंग से बनाना है सबसे पहली बात है कि हम up stream speed निकाल लेते हैं why why बोलते हैं up stream का speed और यह क्या होगा 5.12 km और यह क्या है 64 minute में तो 60 minute में क्या होगा 60 by 64 जाले ऐसे रहने लेते हैं बोले लिखे हैं ऐसे लिखें 16 से इसको अगर डिवाइड किजिए यहाँ decimal है इसे हम 0.16 into 30 क्यों निखें 4.8 km per hour क्यों निखें इसे पर दो y थेक हमें क्या दिया हुआ है still water में जो speed है u current का speed v y is given x is this यह down stream यह up stream यह still water speed यह current का speed लिखा हुआ है कि current का जो speed है वो one third है तो क्यों नहीं हम इसे three मान लें तो यह one हो जाए तो यह two हो जाए तो यह four न हो जाए आपका अपना three होगा current का one होगा आप में जाएगे न three minus one two से बहेंगे down में जाएगे three plus one four से बहेंगे यही ratio होगा still water speed current का speed upstream speed downstream speed given two का मतलब लिखा हुआ है हमने निकाला है four point eight kilometer per hour तो four का मतलब how much सीधा double ऐसी करने का मन करता है क्यों ने लिखे nine point six kilometer per hour answer nine point six kilometer per hour अभी answer नहीं हुआ क्योंकि हमसे x नहीं पुछा है nine point six kilometer per hour down में उसका speed है कोशिक मुछा distance बता ही क्या तो down में one forty five minutes में जो जाएंगे nine point distance जो required distance से वो क्या होगा nine point six kilometer per hour into one forty five minute का मतलब इतना आवर sixty minutes में इतना तो इतने में कितना बहुँ समझाया है कि नहीं इसको solve करना है थोड़ा ठंग से कीजिए थोड़ा और नीचे लिखता हम रुकिये distance is equal to लिखता हूँ nine point six kilometer power into one forty five by sixty मन करता है double कर दें double कर दें तो ये one twenty न हो जाए two ninety न हो जाए ये कर न जाए हो जाए हो जाए हो जाए decimal छोड़ दीजे eight into thirty क्या होता है दोसो चालीस में से आठ घटा दीजे दोसो बत्तिस न बचे गावन प्रेस के बाद decimal ऐसे मन लिखता है करते है 23.2 23.2 B is the answer पोड़िया ये समिल में आया और इसके बाद अगला सवाल इन ए 3-match cricket tournament the respective ratio of the runs scored by a team in first and second match was 7-12 and that between second and third match was 15-11 the difference of the scores between first and third match was 54 runs what was the average score of the team for the three matches taken together इसा है first match second match and third match ये three matches होते है question ये है कि जो first और second में जो runs बने उसका ratio है 7-12 और second and third and second and third में जो बने 15-11 इसे हम एक scale पर लाते हैं इनका LCM जी कितना है 60 हम इने 60 बनाते हैं सिक्स्टी पर इसको किससे करना पड़ेगा 5 से बर दोन गर करेंगे जब भी करेंगे दोन गर्र करेंगे क्या दिया हुआ है the difference between scores scores between first and third match तो यहाँ पर first and third first and third कोई भी जो बड़ा है third minus first इसका जो difference है यह कितना आया दोनों का difference देखिए nine और हम से पुछा क्या है nine तो nine दिया हुआ है 54 तो six times हुआ कि नहीं actual six times हुआ कि नहीं one का मतलब six होता है कि नहीं जहां तक average का सवाल है हम लोग इसको assume करते हैं 40 इन तीनों का average लेना है तो हम इसको assume करते हैं 40 अगर हम 40 assume करें तो 40 के बाद plus 20 बचेगा ना 40 के बाद minus 5 बचेगा ना 40 के बाद प्लस 4 बचेगा की नहीं पताईए आवरेज 40 मतलब इस ratio system है फिर actual में बतले के तो यह कितना आया 24 मैनस 9 मैनस 5 यानि कि 19 यानि average 40 हुआ प्लस 19 को जब तीनों में बाटेंगे तो जितना जितना हुआ यह ratio system में हुआ लेकि ratio system में 1 को 6 बोलते हैं तो वास्तर में यह होगा यह होगा 240 प्लस 38 यानि 278 बोलें समय के अनुसार हम लोग चेंज करते हैं यह तरह आइंसर यह average हुआ यह हमने average माना ईज्यूम करके हमें मारा फिर अथिया average और फेरेश क्यों निकालें हमें हमें तरह सर्श थेश tief गोई अर्थ सर्ख अग्षज अजननन ने निकाला 40 क्यों करने क्योंदेते पांता निदेते लिबाटे हैं लाध दो तो 208 यानि देैंसर मुझे उमीध है कि इस स्टेशन को आपने इंज्वाय किया होगा पोस्ट करने का मेरा सलसिना लगातार जारी रहेगा ओके आल दो बेस्ट